तो नमस्कार, तो शुरुआत करते हैं एक से लेकर के दोस्तों सौ तक मैं हिंदी का पेपर लाया हूँ, जो कि पंद्रह फरवरी को पूछे जाएंगे। ध्यान रखिएगा, पंद्रह फरवरी का पेपर है दोस्तों, और इसमें से नब्बे प्रतिशत एकदम फ्री कह रहे दोस्तों कि नब्बे परसेंट लड़ेगा, ठीक है ना। ये हिंदी का सौ मार्क्स का पेपर है, इसमें ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव सब है, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि क्या पूछा गया है, ठीक है ना। और इस वीडियो को पूरा पूरा दोस्तों वॉच कीजिए, अगर चाहते हैं कि अच्छे मार्क्स आए तो। कह रहा कि प्रश्न वन से सौ तक के प्रश्न के साथ चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से कोई एक सही है। इन सौ प्रश्न में से पचास प्रश्नों का ही उत्तर दीजिए। देखिए, आपको सौ प्रश्न दिया जाएगा हिंदी में, जिसमें पचास का ही जवाब देना है, लेकिन इस वीडियो में मैं सौ प्रश्नों का आंसर बताने का प्रयास करूंगा, ठीक है। पंद्रह फरवरी पंद्रह फरवरी 2024 bihar board Hindi paper पूरी तरह से वायरल है। चलिए, पहला सवाल यहाँ पर पूछा गया है आपसे, देखिए शुरू कर चुके हैं हम। यहाँ पर पहला है, जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किस का रूप लिए हुए है। देखिए ये पार्ट जो है श्रम विभाजन और जाति प्रथा जो है भीमराव अंबेडकर जी लिखे हुए हैं, पहला अध्याय से पूछा गया है। तो पूछा गया जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किसका रूप लिए हुए हैं, तो ऑप्शन नंबर सी श्रम विभाजन का, यानी श्रमिक विभाजन का या श्रम विभाजन का, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल यहाँ पर पूछा गया है, आदर्श समाज स्वतंत्रता समानता भ्रातृत्व पर आधारित होगा, किसने कहा है? तो दो का आंसर होगा जी बिल्कुल option number B Bhimrao Ambedkar ji ने, ठीक है ना। चलिए तीसरा यहाँ पर क्वेश्चन है, किसके अनुसार सेनों ने सिद्धांतों को बदल दिया था? तो दोस्तों जो ये पार्ट है खोखा वाला पार्ट से, तो बी ऑप्शन खोखा बोलिए चाहे कासू बोलिए, जो कि पांच लड़की के बाद पैदा हुआ था, वो भी पूरी तरह से उम्र चला गया था सेन साहब का तब। चौथा, ऐसे ही लड़के आगे चलकर गुंडे चोर डाकू बनते हैं, यह बात किसने किससे कही? देखिए दरअसल बात है कि सेन साहब ने, सेन साहब जो है कि अपने सौफर का बात मान करके आ, किसको बुलाते हैं जी दोस्तों, वो किराने काम करता है मदन के पिता गिरधर लाल, ठीक है ना। तो गिरधर लाल से बात करते हैं कि देखो देखो गिरधर, तुम्हारा लड़का जो मदन है ना, इसी प्रकार के लड़के जो है चोर गुंडा डाकू बनते हैं। तो चार का आंसर मारिएगा ऑप्शन नंबर बी सेन साहब ने गिरधर लाल से बोला था, ठीक है ना। चलिए पांचवा सवाल यहाँ पर है बच्चों, भारत से हम क्या सीखे, ठीक है ना, क्या है, निबंध है, कहानी है, तो पांच का आंसर होगा ऑप्शन सी भाषण है दोस्तों, ठीक है ना। फटाफट याद कीजिए बच्चों। छठवां नंबर क्वेश्चन, मैक्समूलर के अनुसार सच्चे भारत के दर्शन कहाँ हो सकते हैं भैया? ऑप्शन नंबर डी भारत के ग्रामवासियों में, ठीक है।
फटाफट बाबू फटाफट। सातवां, मैक्समल का जन्म कहाँ हुआ, यानी कब हुआ दोस्तों? तो सात का होगा ऑप्शन नंबर डी, छः दिसंबर 1823 में। जरूर कमेंट कीजिए दोस्तों, पूरा पीडीएफ है। चलिए आठवां, स्र हेकल थे। देखिए क्वेश्चन जो है अंदर से पूछा गया है, प्राणी वैज्ञानिक, ऑप्शन नंबर ए होगा। उसके बाद नाइन नंबर क्वेश्चन है, सहजात वृत्तियाँ कैसे किसे कहते हैं? नौ का आंसर होगा अन्नजान स्मृतियों को, ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद दसवां क्वेश्चन यहाँ पर है, दधीची की हड्डी से क्या बनता था? तो दस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, इंद्र का वज्र, इंद्र का वज्र। फटाफट दोस्तों याद कर लीजिए बाबू। विजयनगर के राजाओं के लेखों की लिपि को क्या कहा गया है, यानी क्या नाम दिया गया है? ग्यारह का आंसर होगा जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, नंदी नागरी के नाम से जाना जाता है। चलिए ग्यारह के बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, बारह की ओर। देखिए यहाँ पर मैं पूरी तरह से वायरल क्वेश्चन लिया हूँ दोस्तों, और ये पेपर में रहेगा ही रहेगा हंड्रेड परसेंट। बारह का क्वेश्चन है, कह रहा है कि नागरी लिपि शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो बारह का आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, गुणाकर मूले। बहुत ही कम समय में सौ प्रश्न कराने जा रहा हूँ। तेरह नंबर है, बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया था भैया? अरे भैया उसकी माँ मार दी थी, ध्यान रखिएगा। बहादुर पाठ जो था बहुत ही रोचक कहानी है। बहादुर एक नेपाली है, रंग गोरा है, है ना, चेहरा चिपैट है, ठीक, ध्यान दीजिएगा। तो ये जो है इसके पिताजी मर चुके हैं क्योंकि फौजी में थे। आ, इसकी माँ ने जो है कि मारी इसको क्योंकि भैंस चराने गया था, भैंस को मार दिया, जिसके चलते इनकी, इसकी माँ ने काल्पनिक अनुमान करके इसको पिटाई कर दी, ये अपने घर द्वार छोड़ के चला गया। तो बहादुर अपने घर से क्यों भाग गया भैया? तो माँ की पिटाई के कारण। तेरह का ऑप्शन नंबर बी, माँ की मार के कारण पिटाई पिटाई करनी, ठीक है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, बहादुर कितने वर्ष का था बच्चों? तो बहादुर था बारह से तेरह वर्ष का। पंद्रह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, साहित्य की परंपरा का पूर्ण ज्ञान किस व्यवस्था में संभव है? तो पंद्रह का होगा समाजवादी व्यवस्था। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कहता है बच्चों, बाबू रामविलास शर्मा को किस कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो सोलह का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, निराला की साहित्य साधना, ठीक है ना, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। सत्रह है, पंडित बिरजू महाराज लखनऊ घराने की किस पीढ़ी के कलाकार थे? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, सातवीं पीढ़ी के, ठीक है ना। अठारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, बिरजू ने अपने पिता के साथ आखिरी प्रोग्राम कहाँ किए थे? ध्यान दिए बच्चों, जीत जीत मैं निरखत हूँ, ये पार्ट जो है आप लोग पढ़े होंगे। अठारह का ऑप्शन ए होगा मैनपुरी में। ध्यान दीजिएगा, बिरजू के पिताजी को मौत कैसे हुई थी? तो लू लगने से, ध्यान रखिएगा, लू लगने से हुई थी, ठीक है, वो आखिरी प्रोग्राम किए थे। उसके बाद अगला सवाल उन्नीस है, लाल सतलुज का धार्मिक उपयोग कब से कब तक होता रहा? उन्नीस नंबर सवाल का आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी, चौदहवीं सदी से फ्रेंच क्रांति तक, ठीक है ना। फटाफट बच्चों याद कीजिए। बीस, प्रत्येक वर्ष अविन्यो में कैसा समारोह आयोजित होता है? ट्वेंटी का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रंग समारोह। नेक्स्ट इक्कीस है, पेड़ पर कमरा किसकी रचना है? तो दोस्तों पेड़ पर कमरा जो रचना है वो हो जाएगा राइट आंसर विनोद कुमार शुक्ल जी की। बाईस नंबर क्वेश्चन कहता है, मछली के लिए मसाला कौन पीस रही थी? पीस रही थी बोला यहाँ पर। ट्वेंटी टू का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, माँ पीस रही थी। ध्यान रखिएगा इसमें माँ जो है पीस तो रही है लेकिन उसको गंध बर्दाश्त नहीं होता है। तेईस नंबर क्वेश्चन कहता है, बिस्मिल्लाह खां के बचपन का क्या नाम था? तो बिस्मिल्लाह खां के बचपन का नाम था कमरुद्दीन। कमरुद्दीन, ठीक है, जन्म हुआ बिहार में, रहे कहाँ? जी दोस्तों ननिहाल में, काशी में चले गए। ओके, चलिए उसके बाद चौबीस का है, काशी किसकी पाठशाला है? तो चौबीस का आंसर होगा करेक्ट आंसर संस्कृति की। नेक्स्ट पच्चीस है, शिक्षा और संस्कृति के लेखक कौन हैं? तो दोस्तों शिक्षा और संस्कृति के लेखक हैं हमारे पूजनीय राष्ट्रपिता के नाम से जाने वाले महात्मा गांधी। महात्मा गांधी को बापू के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर, जो कि आपके लिए बिहार बोर्ड में तहलका मचाने वाला क्वेश्चन है। चलिए यहाँ पर है, महात्मा गांधी के पिता का नाम क्या था? महात्मा गांधी के पिता का नाम था करमचंद गांधी, ऑप्शन नंबर डी। सत्ताईस है, बिरथे का अर्थ क्या होता है? देखिए दोस्तों ग्रामर का भी क्वेश्चन आ चुका है, बिल्कुल बिरथे का अर्थ होता है व्यर्थ, बेकार, ठीक है ना। उसके बाद अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन कहता है, हरिरस से कवि का क्या अभिप्राय है? तो अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर ए होगा राम नाम के जप से, ठीक है ना। जो इसमें बताया गया है जो प्राणी इस पृथ्वी पर आया वह राम नाम जप नहीं किया, अर्थात ईश्वर अल्लाह का नाम ले लेता है दिल से, तो उसका जीवन क्या है? व्यर्थ है। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, रसखान के रचना काल के समय किसका राज्यकाल था? तो उनतीस का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी जहांगीर का। नेक्स्ट तीस है, रसखान की पुष्टि मार्ग किसने दीक्षा दी? तो तीस का आंसर होगा option number C Goswami Vitthalnath ने, ठीक है ना। चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, मोह अंशवहिनी लय बरसों कौन कहते हैं? तो इकतीस का आंसर होगा option number C Ghananand ji. बत्तीस है, किस प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है? यानी किसे प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है बच्चों? थर्टी टू का आंसर होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर घनानंद जी को, ठीक है ना। उसके बाद तैंतीस नंबर क्वेश्चन कहता है, जीर्ण जनपद किसकी कृति है? तो दोस्तों तैंतीस का ऑप्शन होगा प्रेम घन को। चौंतीस है, विदेशी से कवि का क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों चौंतीस का होगा ऑप्शन नंबर ए ब्रिटेन से, अंग्रेजों से। नेक्स्ट बच्चों यहाँ पर है पैंतीस नंबर, भारत माता शीर्षक कविता में भारत का कैसा चित्र खींचा गया बाबू? तो पैंतीस का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यथातथ्य, यथातथ्य। नेक्स्ट होगा बच्चों छत्तीस, पंत को किस रचना पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ है? ठीक है, दो बार तीन बार देखिए बच्चों वीडियो को फटाफट बाबू, फटाफट लाइक करेंगे। छत्तीस का आंसर होगा यहाँ पर आंसर बिल्कुल चिदम्बरा से, ठीक है ना। उसके बाद सैंतीस में चलते हैं हम लोग। सैंतीस नंबर काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पर है, करा है सदियों की ठंडी बुझी राख सुबुगा उठी, मिट्टी सोने का ताज पहन इठलाती है, किस कविता की पंक्ति है? बहुत ही अच्छा कविता लिखा गया दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी होगा जनतंत्र के जन्म। इसमें बताया गया है जनतंत्र के जन्म में जिस दिन जनता जाग जाएगी उस दिन अच्छे अच्छे नेताओं की, अच्छे अच्छे लोगों की बोलती बंद हो जाएगी। यानी सत्ता का हाथ जनमत में जन, जनता का हाथ ही अधिकार होता है। यानी जनमत में जनता का अधिकार, जनता अपने स्वेच्छानुसार चाहेगी तो किसी को जिता सकती है और किसी को राजगद्दी से हटा सकती है, ठीक है ना, ये अधिकार बताया गया है। नेक्स्ट, कवि दिनकर किसके लिए सिंहासन खाली करने की बात करते हैं? दोस्तों जो कवि दिनकर जी हैं वह जी हाँ बिल्कुल जनता के लिए, जनता ही सब कुछ होती है, जनता के हाथ में एक मत देने का पूरा पूरा अधिकार होता है, जनता ही किसी को चुन करके है ना गद्दी पर बैठाती है। नेक्स्ट है हिरोशिमा पाठ में नगर के चौराहे पर निकलने वाला सूरज कौन था? उनतालीस नंबर का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी परमाणु बम, ठीक है ना, जो कि अमेरिका ने भेजा था। दोस्तों अमेरिका द्वारा भेजा भेजा गया था परमाणु बम जापान के नागासाकी शहर पर 1945 में। ध्यान रखिएगा, भोर का सूरज मानव जनित था, वह प्रकृति वाला नहीं था। चलिए चालीस पर चलते हैं बच्चों बाबू, फटाफट हम लोग सौ क्वेश्चन करने वाले हैं बाबू, सौ प्रश्न बाबू। सोलह तारीख सॉरी पंद्रह तारीख को पूछेगा, सोलह तारीख का मैथ भी आपको बताने वाले हैं। चलिए यहाँ पर चालीस है, हिरोशिमा किस देश में है? हिरोशिमा किस देश में बाबू? जी हाँ बिल्कुल, हिरोशिमा जो है जी हिरोशिमा जर्मनी में नहीं जापान में पड़ता है, ठीक है ना। चलिए इकतालीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर करा है, एक वृक्ष की हत्या कविता में कभी मनुष्य को क्या हो जाने से बचाना चाहता है भाई? तो यहाँ पर इकतालीस नंबर क्वेश्चन का आंसर होगा करेक्ट आंसर फटाफट याद कर लीजिए। जी दोस्तों जंगल हो जाने से, जंगल हो जाने से। नेक्स्ट बयालीस, दूर से ही ललकारता कौन है? मैं जवाब देता दोस्त, पंक्ति किस पाठ से है? तो बच्चों एक वृक्ष की हत्या है, याद रखिएगा। जब लेखक जाते हैं, कवि जाते हैं बाहर में तो आते हैं देखते हैं अरे भाई मेरा ये कौन है भाई, क्या दरअसल बात है कि उस पेड़ का जो पत्ता झड़ गया था, डाली सूख गई थी, है ना। इसमें देखिए ध्यान एक बात याद कर लीजिएगा, यहाँ पर जो कवि हैं पेड़ के छाल को बोलते हैं वर्दी, ध्यान रखिएगा वर्दी बोलते हैं, और पेड़ के जड़ जो सूखा हुआ है उसको बोलते हैं जूता, और जो पेड़ पर बची हुई थोड़ा मोड़ा पत्ते हैं उसको बोलते हैं टोपी, ध्यान रखिएगा। तो ये सब याद कीजिएगा। और पेड़ के जो टहनी है, डाली है सूखी उखी, उसको बोलते हैं बंदूक, यानी सिपाही का दर्जा देते हैं। पेड़ को कहते हैं सिपाही का दर्जा देते हैं। चलिए तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर होगा ये। चलिए बयालीस नंबर, गरीब बस्तियों में क्या हुआ? तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, ऑप्शन नंबर सी धमाके से देवी जागरण। चौवालीस, हमारी नींद कवि ने मक्खी के माध्यम से किन की जीवन दशा का चित्रण किया है? तो दोस्तों चौवालीस का बी ऑप्शन सही है, दीनहीन लोगों की। चलिए बच्चों सौ प्रश्न है, सौ प्रश्न बाबू एक के बार, ठीक है ना, फटाफट फायदा उठाइए। पैंतालीस, किस कवि रूप में यानी किसे कवि रूप में जन्म लेकर, यानी कौन है जो कवि रूप में जन्म लेकर शाम के अंधेरे में उड़ते हुए कपास के पौधे पर डरावनी आवाज़ में बोलना चाहते हैं? दोस्तों आप लोग नाम सुने होंगे। पैंतालीस का आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी होगा, उल्लू। यानी उस, ऐसे कवि हैं जो कि बंगाल में जन्म लेकर पुनः आना चाहते हैं। मतलब उनका कहना है कि यदि मनुष्य रूप में नहीं आए तो हम चिड़िया, पक्षी या कोई कपोल या हंस, कौवा, बाबिल किसी रूप में भी आ सकते हैं, ठीक है, बार बार कल्पना करते हैं। जीवनानंद दास जी, ठीक है, एक छियालीस देखिए, जीवनानंद जीवनानंद दास किस भाषा के कवि हैं? दोस्तों छियालीस का सी होगा बाबू, बंगला, ठीक है ना। चलिए उसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा गया बाबू सैंतालीस पूछा गया, गंध जहाँ होगी ही भरी घास की किस कवि की पंक्ति है? तो फोर्टी सेवन का बी ऑप्शन जीवनानंद दास की। अड़तालीस कहता है अगले जन्म में कभी किसका हंस बनना चाहता है? अगले जन्म में कभी किसका हंस बनना चाहता है भाई? तो दोस्तों अड़तालीस का आंसर फटाफट याद कर लीजिएगा, किसी किशोरी का। चलिए उनचास है, दूर चट्टानों की ठंडी गोद में किस कवि की पंक्ति है? तो दोस्तों उनचास का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी रेनर मारिया रिल्के की, ठीक है ना। फटाफट बाबू फटाफट पचास पा चुके हम लोग। किसे खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे? दोस्तों जी हाँ बिल्कुल सही आंसर है, पचास का आंसर होगा सी आंसर भक्त के बिना। यहाँ पर इस वाक्य के माध्यम से रेनर मारिया रिल्के जी, ध्यान रखिएगा लास्ट पार्ट हिंदी है पद भाग का। रेनर मारिया रिल्के कहते हैं कि इस पृथ्वी पर हे ईश्वर, हे परमेश्वर, हे अल्लाह, यदि हम मनुष्य नहीं रहेंगे तो भला तुम्हारा पूजा पाठ कौन करेगा, तुम्हारा फोटो कौन बनाएगा, तुम्हारे मंदिर में कौन जाएगा, तुम्हें हुम हुम कौन चढ़ाएगा, तुम्हें मिठाई लड्डू पेड़ा कौन देगा, तुम्हें अपने घर में कौन बसाएगा। हे प्रभु, हे ईश्वर, हे परमेश्वर, यदि हम सब नहीं रहें तो आपका अस्तित्व तो खत्म हो जाएगा, आप लहूलुहान हो जाएंगे, आपकी शानदार लबादा गिर जाएगी। इस पाठ के माध्यम से रेनर जी बार बार ये बात कहते हैं, ठीक है ना। चलिए इक्यावन कहता है यहाँ पर क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन इक्यावन है। अमराई का कुआं कहाँ है? देखिए सेकेंड हिंदी से है जो कि बोर्ड में आया हुआ है।
इक्यावन कह रहा है कि अमराई का कुआं कहाँ है बाबू? ऑप्शन नंबर सी रास्ते में, ठीक है ना। चलिए मंगप्पा वाला कहानी, रंगप्पा जो है बार बार मंगम्मा को छेड़ता है और उसके उससे सुरती बीड़ी भी मांगता है और उधार पैसा भी चाहता है। चलिए बावन, रंगप्पा की नज़रें किस पर थी? एकदम सही आंसर मारिएगा बोर्ड में बाबू। ऑप्शन नंबर बी मगम्मा के धन और उस पर, ठीक है ना, मगम्मा के धन। याद रखिएगा रंगप्पा ने मगम्मा का हाथ भी पकड़ लिया था और दुनिया में जो है कि मगम्मा का कोई नहीं है, उसके पति भी नहीं है, सिर्फ एक लड़का है और पतो है। चलिए नेक्स्ट, ढहते विश्वास किस भाषा से अनुदित है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन पूछा, ऑप्शन नंबर सी उड़िया, ठीक है ना। चलिए तिरालीस खत्म हो गया बच्चों, तिरपन खत्म हो गया। अब हम चलते हैं चौवन की ओर, ठीक है ना। पूरी तरह से आपको सौ प्रश्न कराने वाले हैं बहुत ही कम समय में। चलिए लक्ष्मी के बड़े लड़के का क्या नाम था? बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया बोर्ड में, सीधे जो है पूछा गया। चलिए सी ऑप्शन अच्युत। पचपन, मंगू की माँ अस्पताल को किसकी उपमा देती थी? भाई देखिए बहुत प्यारी माँ है, अपने बेटी से बहुत प्यार करती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए गौशाला बोलती थी, बोलती थी कि वो गाय भैंसों का रहेगा, आ, मतलब कि हम अपने बेटी को नहीं पालेंगे दूसरा कोई क्या पालेगा, ऐसे करके दया देती है। छप्पन, काला पानी किसका लोकप्रिय उपन्यास है? तो दोस्तों छप्पन का डी होगा ईश्वर पेटलीकर जी का। संतावन कहता है पापाती कितने साल की थी? भैया पापाती जो है आप लोग पढ़े होंगे बहुत अच्छे से है, आ, मैंने आप लोगों को पढ़ाया, तो यहाँ पर बारह साल की है, ध्यान रखिएगा। अंठावन कहता है कि I want that girl admit now, किसे ने किससे कहा? अरे भाई क्या क्वेश्चन है बाबू। बी ऑप्शन बड़े डॉक्टर ने जो कि बाहर से आए थे, ठीक है ना, स्नातक के बच्चों को पढ़ाते हुए ध्यान रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव पूछेगा। धरती कब तक घूमेगी कैसी कहानी है बाबू? तो उनसठ का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी सामाजिक कहानी है। उसके बाद साठ नंबर क्वेश्चन कहता है अगले दिन सीता ने क्या किया? तो बच्चों अगले दिन सीता ने क्या किया भाई? जी हाँ बिल्कुल सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए घर को छोड़ दी। दरअसल सीता के तीन बेटे हैं, तीनों बेटों में से मतलब बार बार बारी बारी कहते हैं कि माँ एक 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 महीना सबके पास रहेगी, उसके बाद नहीं मानते नहीं मानते हैं तो फैसला फिर करते हैं कि नहीं माँ को पचास पचास रुपया दिया जाएगा, माँ अकेली रहेगी, अपने आप खाना बनाएगी, है ना, डेढ़ सौ रुपया प्रति महीना हो जाएगा। तो बताइए ऐसा क्यों बेटा जन्माएंगे हम कि भाई तीन बेटे हैं और जब बूढ़े हो जाएंगे तो बेटा हमको अलग कर देगा और बोलेगा जाओ माँ अपने मन से खाना बनाओ। तो सबसे अच्छा यही है, सीता घुटन महसूस कर रही थी, इस तरह से उसने क्या किया, घर को छोड़ दिया। सोची कि जब ऐसा ही करना है तो हम किसी का भी बर्तन वर्तन मांज के हम जी लेंगे खा लेंगे, ठीक है, इसलिए वो घर को क्या कर दी, छोड़ दी। इसलिए बच्चों इस कहानी के माध्यम से ही बताया गया है कि आज अपने माँ बाप को हमें नहीं सताना चाहिए। मान लीजिए आज हम जवान हैं, कल बूढ़े होंगे तो हम लोग का भी गति खराब हो सकती है, इसलिए अपने माँ बाप को कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए बीच मझधार में, ठीक है ना। चलिए अगले दिन सीता क्या किया भैया? तो घर को छोड़ दी। नेक्स्ट इकसठ, हिंदी में अंतस्थ वर्णों की संख्या कितनी होती है? बहुत ही शानदार, ऑप्शन नंबर सी होगा चार होती है। अगला सवाल बासठ नंबर क्वेश्चन कहता है भ का उच्चारण स्थान क्या होगा? देखिए आप लोग मुंह से बोलिए भ, भ, ठीक है ना, भ बोलेंगे बच्चों तो यहाँ पर जो है कि ओठ से बन रहा है, प हो गया, भ हो गया, है ना, ये सब जो है ओठ से बनेगा, ओठ से। तिरसठ नंबर क्वेश्चन कहता है मोर शब्द है, मोर शब्द कौन है बच्चों? यहाँ पर तिरसठ का ऑप्शन होगा बी आंसर तद्भव, ठीक है ना, तद्भव होगा, तद्भव होगा, ठीक है। चलिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन कहता है रूपांतर की दृष्टि से शब्द कितने प्रकार के होते हैं? दोस्तों रूपांतर की दृष्टि से शब्द जो है दो प्रकार के होते हैं। पैंसठ कह रहा है जिस संज्ञा से एक ही वस्तु का बोध होता है उसे क्या कहते हैं? दोस्तों बाबू पैंसठ का होगा ऑप्शन नंबर डी जातिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। छियासठ कहता है बुढ़ापे में इंसान बिल्कुल कच-, बच्चा बन जाता है, इस वाक्य में बुढ़ापे कौन सी संज्ञा है? बहुत ही शानदार बिहार बोर्ड की तरफ से, बहुत ही शानदार बिहार बोर्ड की तरफ से क्वेश्चन पूछा गया है। छियासठ का सी ऑप्शन भाववाचक, ठीक है ना। चलिए सड़सठ नंबर क्वेश्चन कहता है लिंग के अनुसार शुद्ध जोड़े का चयन करें। यहाँ पर जो है कि मिलान करना है। सड़सठ का जो आंसर है ऑप्शन नंबर ए होगा शिक्षक जो है, शिक्षक का शिक्षिका, यही ऑप्शन सही होगा, है ना। शिक्षक शिक्षिका, ये देखिए गलत है, आ, ये भी गलत है, ये भी गलत है, लेकिन शिक्षक का शिक्षिका होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर। अड़सठ नंबर ध्यान दीजिएगा, मगरमच्छ का स्त्रीलिंग है, यहाँ पर मगरमच्छ का आपको स्त्रीलिंग रूप बताना है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी होगा मादा मगरमच्छ, मादा मगरमच्छ, ठीक है ना। चलिए हम चलते हैं उनहत्तर नंबर क्वेश्चन पर बच्चों, सिक्सटी नाइन। चलिए यहाँ पर पूछा गया है, अ, भूखे को भोजन दो, इस वाक्य में, अ, को, को कौन सा कारक है? को भोजन को में को कौन सा कारक है, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर सी होगा संप्रदान कारक, ठीक है। को के पढ़े होंगे आप लोग, अपादान, ठीक है ना। सत्तर है, अ, स्नेह को मारक रेखांकित शब्द कौन सा कारक है? अब देखिए कारक से पूछ रहा है, सत्तर का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी संबंध कारक, ठीक है ना। इकहत्तर कह रहा है घर से लौटा हुआ लड़का किस कारक का उदाहरण है? तो दोस्तों इकहत्तर का आंसर होगा बबुआ जी बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी होगा, अ, अपादान कारक, घर से लौटा, देखिए से आ रहा है ना। चलिए अगला सवाल बहत्तर कहता है, अ, शायद कमरे में कोई छिपा हुआ है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द कौन है? ठीक है, तो रेखांकित शब्द ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अनिश्चयवाचक सर्वनाम, ठीक है ना। फटाफट बच्चों देख लीजिए बच्चों। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन कहता है निम्न में से सर्वनाम नहीं है, इसमें आपको सर्वनाम ध्यान रखिएगा, सर्वनाम नहीं बताना है, ठीक है ना। तो ये ऑप्शन होगा राम, सर्वनाम है ये नहीं है।
उसके बाद चौहत्तर कहता है आपने क्या खाया, इस वाक्य में क्या कौन सा शब्द, देखिए यहाँ पर प्रश्नवाचक चिन्ह पूछा गया है, ध्यान रखिएगा लास्ट में प्रश्नवाचक पूछ पूछा गया है, तो आपके दृष्टि से क्या आंसर होगा? जी हाँ, प्रश्नवाचक सर्वनाम होगा राइट आंसर, ठीक है। उसके बाद ग्रामर से भी बहुत अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं। पचहत्तर, तीस दिन किस विशेषण का उदाहरण है? तो दोस्तों पचहत्तर का बी ऑप्शन होगा संख्यावाचक, ठीक है। तीस दिन, तीस दिन में तीस आ रहा है ना, दिन भी आ रहा है तो संख्यावाचक हो जाएगा, ठीक है। ट्रिक साइड से पकड़िए। छिहत्तर देखिए, कलंक शब्द का विशेषण है, तो दोस्तों छिहत्तर का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कलंकित, ठीक है ना। उसके बाद आपसे पूछा गया है सतहत्तर नंबर, क्रिया बनाने के लिए धातु में क्या जोड़ा जाता है? दोस्तों यहाँ पर छिहत्तर का ऑप्शन जो है सतहत्तर है, सतहत्तर का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी आंसर, बिल्कुल ना, क्या होगा ना। देखिए यहाँ पर छिहत्तर नंबर फिर से देख लेते हैं, कलंक का शब्द विशेषण, ठीक है, कलंकित होगा बता दिए हैं। उसके बाद हम चलते हैं एट सेवेंटी एट, अठहत्तर, संज्ञा सर्वनाम और विशेषण शब्दों में प्रत्यय लगाकर जो धातुएं बनती हैं उन्हें क्या कहते हैं? एक बार सुन लीजिएगा, संज्ञा सर्वनाम और विशेषण शब्दों में प्रत्यय लगाकर जो धातुएं बनती हैं उन्हें क्या कहते हैं? दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है, अठहत्तर का ऑप्शन नंबर ये होगा नाम धातु। उनासी कहता है विमुख शब्द में उपसर्ग है, तो दोस्तों उनासी का ऑप्शन होगा बी वी, ठीक है ना। उसके बाद अस्सी करा है कि वियोग शब्द में उपसर्ग, देखिए उपसर्ग नहीं आता है तो संधि विच्छेद कर दीजिए बस। देखिए शुरू में वियोग में वी आ रहा है ना, डी ऑप्शन उड़ा दीजिए। इक्यासी करा है वास्तविक शब्द में प्रत्यय, देखिए लास्ट में प्रत्यय होता है बच्चों। तो दोस्तों बाबू इक्यासी का वास्तविक, देखिए वास्तविक पढ़िए, वास्तविक इक इक आ रहा है ना, तो डी होगा, बिल्कुल डी होगा। चलिए बयासी नंबर क्वेश्चन कर रहा है कि बढ़िया शब्द में प्रत्यय, भैया बढ़िया पढ़िए, बढ़िया बढ़िया, या आ रहा है लास्ट में या आ रहा है, या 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 या, है ना, ऑप्शन डी होगा, या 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 या, ऑप्शन डी। उसके बाद तिराली, तिरासी है गणेश का संधि विधि, ओ हो हो, गण प्लस इस, गण प्लस ढूंढिए, गण प्लस इससे गणेश होगा बाबू, तो यहाँ पर तिरालीस का डी ऑप्शन होगा, गण प्लस इस बचवा। चलिए चौवालीस, चौरासी, पंचम शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? वाह वाह वाह, क्या क्वेश्चन पूछा है bihar board. C option पम प्लस चम, पम प्लस चम, क्योंकि ये अनुस्वार है, ऊपर हटेगा तो पंचम हो जाएगा, पंचम, ठीक है ना। चलिए पचासी पर चलते हैं बाबू, बहुत ही शानदार शानदार आज मैं क्वेश्चन आपके लिए लाया हूँ। आइए देखिए पचासी, पीताम्बर शब्द का संधि विच्छेद है, पंद्रह तारीख को यही पेपर रहेगा, गारंटी है बच्चों। चलिए पीताम्बर शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा, ठीक है ना। तो दोस्तों पीताम्बर का आपको बताना है संधि विच्छेद, जी बिल्कुल, पीत प्लस अंबर पीताम्बर, ठीक है, सही आंसर है। छियासी नंबर, ऋषि हाइफल देखिए, देखिए बीच में हाइफल दिया है, याद रखिए इसका ट्रिक बनता है, ऋषि तो दिया है लेकिन बीच में जो है हाइफल दिया है, किस समास का उदाहरण है बताइए।
जी बिल्कुल द्वंद्व समास, बीच में माइनस लगा हुआ है, देखिए, ठीक है, ट्रिक साइड पकड़िए। सतासी देखते हैं, महात्मा शब्द किस समास का उदाहरण है? ठीक है, तो सी ऑप्शन कर्मधारय। महात्मा कैसे बना? अरे भाई कर्म करके कोई बना होगा, इसलिए कर्मधारय समास हो जाएगा। ठीक है, अट्ठासी देखिए, देहचोर शब्द कौन सा समास? देहचोर, देह को चुराने वाला समास बताना है कि कौन है। देह चोर, पढ़िए ध्यान से, अट्ठासी का डी होगा तत्पुरुष समास। उसके बाद नवासी नंबर कहता है काम का सही पर्यायवाची क्या होगा? वाह वाह वाह, काम का क्या होगा बच्चों पर्यायवाची? जी ऑप्शन नंबर ए, देखिए यहाँ पर सदन, समर, पतंग, देखिए ये तो नाम है गलत दिया, लेकिन मदन हो सकता है काम, ठीक है ना। उसके बाद नब्बे देखिए, विकसित का सही पर्यायवाची क्या होगा? वाह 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 वाह, यहाँ पर नब्बे का होगा ऑप्शन नंबर बी, विकसित का सही पर्यायवाची होगा प्रफुल्लित, प्रफुल्लित, ठीक है ना। उसके बाद इक्यानवे कहता है सात्विक का विपरीतार्थक शब्द है, तो दोस्तों यहाँ पर इक्यानवे का आंसर होगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी तामसिक। बानवे का रहा है प्राचीन का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? दोस्तों बानवे का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए अर्वाचीन, ठीक है ना। उसके बाद तिरानवे नंबर क्वेश्चन है जो जो युद्ध में स्थिर रहता है भाई क्या कहलाता है? जो युद्ध में स्थिर रहता है बहादुर, योद्धा, युधिष्ठिर, अविचल। तिरानवे का युधिष्ठिर। चौरानवे का रहा जिससे सब कुछ कहा जा सके, यानी जिससे सब कुछ कहा जा सके उसे क्या बोलते हैं? जी जी बिल्कुल बिल्कुल अनतरंग, ऑप्शन नंबर ए। पंचानवे का रहा है बच्चों बाबू, खाक छानना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो दोस्तों पंचानवे का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी व्यर्थ प्रयत्न करना, ठीक है ना। बहुत ही शानदार आंसर है। चलिए छियानवे क्वेश्चन कह रहा है कि गाजर मूली समझना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो दोस्तों छियानवे का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी निर्मल समझना। उसके बाद संतानवे कहता है शब्द शुद्ध है, यानी इसमें बताना है शुद्ध शब्द कौन है, तो बी ऑप्शन प्रतिष्ठा, ठीक है ना। देखिए बाकी सब गलती दिया हुआ है, ये गलत है, ये गलत है, ये भी गलत है, ऑप्शन बी सही है। अंठानवे, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है? आहा क्या बात है, शुद्ध बताना आपको है अंठानवे नंबर में, तो प्रतिवादी, ठीक है ना, और सब गलत है। उसके बाद निन्यानवे का है कौन सा वाक्य शुद्ध है, ठीक है ना, निन्यानवे का कौन सा वाक्य शुद्ध है? राम ने पुस्तक खरीदा, राम ने पुस्तक खरीदी, राम पुस्तक खरीदा, इनमें से सभी। निन्यानवे का सी ऑप्शन होगा राम ने पुस्तक खरीदी, ऑप्शन नंबर सी।
उसके बाद शुद्ध वाक्य कौन है? देखिए इसमें वाक्य पूछा गया है बच्चों, तो शुद्ध वाक्य कौन है? आज की ताज़ी खबर, दाल अच्छा है, हवा बहता है, देखिए ये तो रोटी ताज़ी है, ये तो गलत है। तो सौ का ऑप्शन होगा बी, रोटी ताज़ी है, ठीक है ना। तो दोस्तों मैंने आप लोग को सौ क्वेश्चन करा दिया, कितना? सौ क्वेश्चन। ये पंद्रह फरवरी को आपका पेपर में रहने वाला है, ठीक है ना। चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोग इसके, इसको जो है इस वीडियो को बार बार सुनेंगे भी और देखेंगे भी, ताकि इसमें से नब्बे परसेंट क्वेश्चन आपको याद हो जाए, ठीक है। चलिए इसी उम्मीद के साथ आपका पेपर जो है मैथ का, साइंस का लेकर मिलते हैं दोस्तों। तो धन्यवाद। अब इस वीडियो को शेयर अवश्य।